हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम exercise 1.3 Ncert class 10th का क्वेश्चन नंबर 3 को सॉल्व करेंगे। यदि इसके पहले के क्वेश्चन आपने मिस किया हो या आपसे छूट गया हो तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से जाके जरूर देखें। और मेरे यूट्यूब चैनल पे अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलता रहे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 का सॉल्यूशन कैसे होगा। आपका क्वेश्चन नंबर 3 है, सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएं अपरिमेय हैं। इसमें तीन क्वेश्चंस दिए हुए हैं। पहला आपका one by under root two है, दूसरा सेवन अंडर रूट फाइव है और तीसरा जो है six plus under root two. एक चीज मैं आपको बता दूं, इससे पहले मैंने आपके जो सेकंड क्वेश्चन बताया था तो उसमें मैंने बताया था three plus two under root five को कैसे हम सिद्ध करेंगे कि एक अपरिमेय संख्या है। यदि प्लस के जगह पे माइनस हो तब भी सेम मेथड यूज होगा, यानी three minus two under root five हो या two minus two under root five हो, कुछ भी इन नंबर्स के स्थान पे हो, अगर इस तरीके का हो, प्लस हो या माइनस हो, तो मेथड यही अप्लाई होगा। ठीक है, तो हम चलते हैं आज के क्वेश्चन नंबर 3 पर। तीसरे का जो पहला क्वेश्चन है वो है आपका one by under root two. इसे प्रूव करना है कि ये क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। सबका मेथड वही है, थोड़ा सा रूल में चेंज होता है, तो ध्यान से देखेंगे। लिखेंगे माना one by under root two एक परिमेय संख्या है, और ऑब्वियस सी बात है जब कोई हम परिमेय संख्या मान रहे हैं तो लिखा गया इसलिए one by under root two is equal to P by Q. क्यों? क्योंकि एक परिमेय संख्या जो होता है वो पी बटे क्यू के फॉर्म में होता है, जहां पी एवं क्यू क्या है, एक पूर्णांक है और Q not equal to zero. ठीक है, तो यहाँ पे जब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे क्यू का 1 में अंडर रूट टू का पी में, जनरली किया क्या गया है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया गया है, लेकिन अंडर रूट टू को यहीं पे रखा गया है। ठीक है, अंडर रूट टू को यहीं पे रखा गया है, और अगर 1 को क्यू में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्यू ही होगा और पी को वहीं पे रहने दिया गया है, यानी under root two equal to हो गया है पी बाई क्यू। इसको मान लिया गया है इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन फर्स्ट में हम देख रहे हैं समीकरण 1 में p बाई क्यू एक परिमेय संख्या है, क्योंकि कोई भी संख्या किस फॉर्म में होता है p बाई क्यू, तो ये ऑलरेडी है, इसलिए p बाई क्यू एक क्या है, परिमेय संख्या है। चूंकि अंडर रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, ये तो हम पहले सिद्ध कर चुके हैं कि अंडर रूट टू या under root five under root three एक क्या है, अपरिमेय संख्याएं हैं। इसलिए हमारा यह मानना कि one by under root two एक परिमेय संख्या है क्या है, गलत है, क्योंकि अगर परिमेय है तो पूरा पार्ट होगा, ना कि केवल 1, पूरा पार्ट होना चाहिए। 1 बाई जो अंडर रूट टू है पूरा परिमेय होना चाहिए। इसलिए हम जो मान रहे हैं कि one by under root two एक क्या है, परिमेय है, ये गलत है।
अतः सिद्ध हो गया कि one by under root two एक अपरिमेय संख्या है।
अब चलते हैं इसी के सेकेंड पार्ट पे।
सेकेंड क्वेश्चन आपका है थर्ड का सेवन अंडर रूट फाइव। तो इसमें भी लिखेंगे माना सेवन अंडर रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, इसलिए यदि यह एक परिमेय संख्या है तो इसे हम लिख सकते हैं seven under root five is equal to P by Q. और हर एक क्वेश्चन के जैसे जहां पी एवं क्यू क्या है, पूर्णांक है और Q not equal to zero. यहाँ पे नीचे आप चाहें तो डिनोमिनेटर किसी का भी क्या ले सकते हैं, किसी की भी हर में वन ले सकते हैं। तो अंडर रूट फाइव को यहीं रहने दिया गया है, सेवन को क्यू के पास भेज दिया गया है। तो यहाँ ध्यान से देखें लेफ्ट हैंड साइड में अंडर रूट फाइव छोड़ दिया गया है और यहाँ पे हो गया है पी बट्टा सेवन क्यू। पी तो वैसे ही है, सेवन को यहाँ भेजा गया तो पी बट्टा हो गया सेवन क्यू। इसे भी क्या मान लिया गया है, समीकरण एक। हम देख रहे हैं समीकरण एक में पी बट्टा सेवन क्यू एक परिमेय संख्या है, जबकि अंडर रूट फाइव एक क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो इसलिए लिखेंगे हमारा यह मानना कि सेवन अंडर रूट फाइव एक परिमेय संख्या है गलत है, अतः सेवन अंडर रूट फाइव एक क्या हो गया, अपरिमेय संख्या हो गया। कहने का मतलब है ऐसे जब भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो पहले हम मान रहे हैं क्या है, परिमेय है, और उसी को फिर क्या कर दे रहे हैं, गलत सिद्ध कर दे रहे हैं। और जब परिमेय नहीं है तो ओबियस सी बात है वो क्या हो जा रहा है, अपरिमेय हो जा रहा है। ठीक है, तो आपके लिए क्वेश्चन नंबर थ्री होमवर्क रहेगा। आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करें और कमेंट करके बताएं। यदि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई दिक्कत होगी, कोई असुविधा होगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। Thank you.